आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ शाम के लिए एक बहुत ही बड़ी हास्नाइक्स है इसका नाम है केहूं के कुर्मूरे के लिए सामगरी इस प्रकार है यह केहूं के कुर्मूरे हैं यह आपको किसी भी किराने शौप में आसाने से बिल जाएंगे पीनट्स मैंने एक चमज ले लिया है आठ से दस लसुन की कलिया जो कूटके रख लिये साथ से आठ कड़ी पत्ता रोस्टेड चनादाल ये दोनों मैंने सीम लिये रेडचीली पॉडर एक टीस्पूर सॉल्ट मैंने थोड़ा लिया है क्योंकि कुर्मूरे में थोड़ा सॉल्ट होता है तो इसलिए सॉल्ट थोड़ा सा कम ही ले राई आधा छोटी चमच एक चुटकी हीं और एक चोटी चुटकी शक्कर का आठा ले लिया है और तड़के के लिए हम अभी शुरू करेंगे मैंने एक पान में दो चमच तेल डाल दिया है अब तिल गरम होने के बाद हम इसमें राई डालेंगे कड़ी पत्ता मैंने डाल दिया है अब मैं डाल दिया है प्लसंद की कलिया जो कूटके रख लिये थी से अब में थोड़ा सा प्राई कर लेंगे अब हम इसमें जाड़ेंगे पीनट्स दो मिनट के लिए अब में इसे फ्राई करेंगे दो मिनिट बाद नमक शक्कर कार्ण और रेड चीली पाउंडर डालकर इसे अच्छे से मिला लेंगे यह देखें यह याद रखिए इसे हमेशा लो फ्लेम पे ही करना है यह अच्छे से मिक्स होने के बाद गैस को बंद कर दीजिए फिर उसके बाद उसमें मुर्मुरब्र डालके अच्छी से एक मिक्स दीजिए इसके बाद अच्छी से मिक्स के बाद फिर से एक बाद लो फ्लेम में दो मिनट के लिए हिलाते हुए चलाते हुए हम दुबारा गर्म करेंगे यह देखिए यह गैस से नीचे ले लिया है और अब भी मैं इसे अच्छे से मिक्स कर रहे हैं यह अब अच्छे से मिक्स हो चुके हैं अब हम इसे दुबारा लो फ्लेम पे 2 मिनट के लिए फिर से गैस पर रखेंगे इसे ऐसे ही हिलाते रहना है ताकि यह जलेना अगर आप चाहें तो लाल मिर्च के बजाए हरे मिर्च बारी काट कर भी डाल सकते हैं ये गेहूं के कुर्मूरे अब तयार हैं अब हम इसे गैस से उतार लेंगे अगर मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया है तो प्लीज लाइक कीजिए शेर और कमेंट कीजिए और मेरे चानल को सब्सक्राइब करना न भूले थैंक यू